हेलो गाईस मर नाम है गुलाम गौस आप देखे टेक सिंपल तो आज हम अन्बोक्सिंग करेंगे लवा ब्लेज प्रो का जो फ्लिपकर्ट वैपको काफी असानी सब 9500 में आपको देखने के लिए मिल जाता है तो इस वीडियो में खास करके हम बात करेंगे कैमरा कैसा है डिस एक और बॉक्स मिल जाता है जिसमें आपको यहां पर बैके लिल जाता है जो ट्रांस्परेंट है यहां पर प्यारा सा फोन है जो कि आप देख सकते हैं और यहां पर Type-c चार्जिंग पोर्ट है एक चार्जर है जो कि 10W का है और 10W नहीं होना चीए था कम से कम यहां पर 18W का चार्जर जरूर होना चीए था लेकिन इस फोन का मुझे एक चीज सबसे बहतरीन लगा है वो है इसका लुक्स और डिजाइन यह चीज को मानना परेगा क्योंकि यहां पर लुक्स आप देख सकते हैं मतलब सारे 9000 के हिसाब से अगर इसका लुक्स देखा जाए तो बिल्कुल प्रीमियम आपको देखने के लिए मिलेगा जैसा कि इसका कैमरा का कट आउट हो गया या पीछे का जो जैसे की फिनिसिंग है वह मैट फिनिसिंग के साथ में आपको देखने के लिए मिलता है आपको 206 temperament मिल जाता है और इतना ज्यादा यह सिलिकी है कि ये नीजग के साइट में आ रहा है आप देख सकते हैं यहां पे आपको पावर बटन के साथ में फिंगर भीन देखने के लिए जो कि आपी आप यह से ऑप्रेट कर सकते हैं उपरके साइड में कुछ नहीं है और पिछे के साइड में डिजाइनिंग देख सकते हैं खास करके क्यामरा का कट आउट देख सकते हैं काफी फसंद आने वाला है आपको तो इस पर दाग धबा बिल्कुल भी नहीं आता है यह चीज आपको यहां कर पो हमने ओन कर लिया है डिस्प्ले की बात करें तो यहां पर आपको पूंग का क्वाव को और brightness की बात करें तो इतना brightness है कि आप daylight में भी इसको कर सकते हैं बहुत जो excess brightness होता है उतना जादा तो brightness नहीं मिलेगा इस प्राइट प्रेंट के साब से किसी भी फोन में लेकिन brightness ठीक ठाक है आप इसको यूज कर सकते है daylight में भी और low light में भी फोन में एक चीज मुझे यह अच्छा लगा है कि एक भी आपको file to apps आपको देखने के लिए नहीं मिलता है बिल्कूल clean है के बाद जो है अबाउट डिवाइस में जाना है तब आपको पता चल जाएगा कि यहां पर क्या का चीज दिया हुआ है क्या क्या चीज नहीं दिया हुआ है तो यहां पर डिवाइस का नाम आप देख सकते हैं लावा ब्लेज आपको देखने के लिए मिल जाएगा और तो आपर की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं HD display है लेकिन काफी अच्छा लगता है देखने में वीडियो अगर किसी तरह का वीडियो बगार या वीडियो देख रहे हैं तो वहां पे कुछ प्रब्लम नहीं होती है किसी भी एंगल में आप देख ले साउंड की बात करें यहां पर साउंड मिज़े लाउड लगा है जो कि आप शुल सकते हैं तो देखिये फोन का जो मेर होता है वह प्रोसेसर होता है तो इसमें आपको मेडियाटेग का Helio G37 processor मिल जाता है जो ये एक medium processor है लेकिन देखिए अभी इसमें हम एक एक करके application को open कर रहे हैं ताकि आप notice करें कि कितना देर में ये open हो रहा है और मेरे हिसाब से जो application है वो ठीक ठाप open हो जा रहा है G37 जो है एक नया processor है लेकिन medium processor है बाकि यहाँ पे अगर day to day अगर use करेंगे आप और अगर application को use करते हैं जैसे कि open करते हैं तो उससमें किस speed से ये open होगा यहाँ पे आप live देख सकते हैं और आप खुद अंदजा लगा सकते हैं कि practically जो है ये processor कैसा काम करने वाला है तो बहुत सारा application को हम धीरे-दीरे करके open कर रहे हैं ताकि आपको पता चले कि इसमें कितना application को बरदास करेगा यह तो धीरे-दीरे करके हमने लगभग बहुत सारा application को open कर लिया है अब बारी है कि इसका RAM management कैसा है वो चेक कर ले तो देखे इसमें 6GB RAM आपको देखने के लिए मिल जाता है लेकिन इसमें 3GB RAM और आप बढ़ा सकते हैं तो टोटल इसमें 7GB RAM आपको देखने के लिए मिल जाएगा तो 7GB RAM के हिसाब से आकर देखा जाए तो काफी अच्छा optimization होना चाहिए RAM management का तो यहाँ पर चलिए हम एक एक करके application को open करेंगे और आपको दिखाएंगे जहां से हम open किये थे वो वहां से open हो रहा है कि वो restart हो जा रहा है तो last वाला phone जो आप देख रहे हैं यह camera है तो camera जहां से हमने open किया था वही से open हो रहा है ठीक photo हमको हमने open किया फोटो भी वही से open हो रहा है तो RAM management ठीक ठाक है तो आप देख सकते हैं लगबख सारे application को हम जहां जहां से open कर रहे हैं और जहां जहां से हमने open किया था ठीक वही से open हो रहा है तो यह चीज है यहाँ पर 4GB RAM और 3GB Virtual RAM इसमें काम कर रहा है सजागर के बढ़ा सकते हैं जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं बैटरी capacity की बात करें तो यहाँ पर आपको 5000 mAh का बैटरी मिलता है और 5000 mAh बैटरी आज कुल के सारे phone दे रहे हैं लेकिन main होता है backup तो देखिए जितना ज़्यादा आप कम application अपने phone में रखेंगे उतना ज़्यादा आपको battery देखने के लिए मिलेगा आप बहुत को कमेंट करते हैं कि मेरा battery backup बहुत ज़्यादा कम है तो application ज़्यादा रखेंगे तो battery backup भी कम हो जाएगा यहाँ पे एक चीज में अच्छा यह नहीं लगा है कि इसमें आपको 10W का charger देखने के लिए मिलता है तो यह सायद ज़्यादा समय लगा सकता है charging के लिए तो यहाँ पे कम से कम 18W देना ज़्यादा इसमें OTG का भी options आपको देखने के लिए मिल जाता है बाकी 2-2 Megapixel की हिसाप साप मालो किसी काम का नहीं हो Selfie camera की बात करें तो यहाँ पे आपको 8 Megapixel का Selfie camera देखने के लिए मिलता है तो camera को जैसे open करेंगे सबसे पहले आपको कुछ इस तरह से interface इसका देखने के लिए मिल जाता है तो हमने एक यहाँ पे फोटो ले लिया है और इसे हम जूम कर रहे हैं और यह एक फोटो का फोटो है मतलब किसी human subject का नहीं है है तो कार्तिक भाई का लेकिन यहाँ पे फोटो का फोटो है तो सबसे पहले आपको यहाँ पे night mode मिल जाता है उसके बाद video recording मिल जाता है और यहाँ पे आप पोटेट ले सकते हैं पोटेट का intensity जो है capacity यहीं से आप कम या ज्यादा कर सकते हैं बीटिफिकेशन आपको इसमें देखने के लिए मिल जाता है तो जब रदस्ती आपको गोरा होना है तो इसको फूर पेज करके आप जो है गोरा हो सकते है मोर में जाएंगे तो यहाँ पे आपको GIF file pro mode slow motion time lapse यही सब आपको इसमें देखने के लिए मिल जाता है एक 50 Megapixel mode है उसको भी आप इस्तमाल कर सकते हैं यहाँ पे आपको त्रह त्रह कर फिल्टर मिल जाते हैं तो उसका भी इस्तमाल आपको करना है तो आप कर सकते हैं थोरा सा यूनिक लगा है जिसमें location watermark यही सब आपको बहुत साथ चीज़ देखने के लिए मिल जाता है 50 Megapixel और भी बहुत सारा mode है फूल स्क्रीन करेंगे तो कुछ ऐसा आपको यहां पर देखने के लिए मिलता है तो बहुत लोग को फूल मोड़ में अच्छा लगता है फोटो तो कुछ ऐसा फोटो यहां पर देखने के लिए मिलेगा बहुत ज्यादा डिटेल से अगर आपको देखना है इसका camera चैस्ट के लिए मिलता है तो ओवरल देखा जाए अगर फोटो वीडियो सेल्फी का भी पोट्रेट का भी और रियर कैमरा का भी सारा चीज यहां पर अच्छा लगा है अभी हम आपको सैंपल दिखाएंगे तो सैंपल देखने के बाद आप खुड डिशाइट कर लेना कि यहां पर फोटो जो है किस तरह से निकल के आ रहा है बाकी मुझे कैमरा अगर देखा जाए इसका तो 9500 के साफसे कर देखा जाए देखे 10500 तो रेर कैमरा में और सेल्फी कैमरा में आप 6x जूमिंग सकते हैं यहां पर तरह तरह कि हमने फोटो दिखाया आपको जिसंसे पॉट्रेट है नॉर्मल है अलग-अलग लाइग लाइनिंग के निशन के हिसाब से हैं ताकि आप अंधाजा लगा सको कि रीर कैमरा से से इन्डो जवर्दस्थ फोटो आता है खास करके जो इसका पोट्रेट है वन अब बेस्ट चीज हम अगर मानेंगे इसका लावा का तो सबसे अच्छा मुझे यहीं लगा है पोट्रेट में आप सेल्फी में ले लो या नॉर्मल जैसे की कामरा से लो बैक कैमरा से दोनों में जवर्दस की बात करें तो नाइट मोड काम करता है सट यहां पर इंदिशन कम है तो यहां पर सबको पता है कि एक काम ही इंपूर्ट अच्छा काम नहीं करता है इसका इसमें आपको टच फोकस से काम चलाना परेगा बाकि वीडियो का जो क्वालिटी निकल गयाता है वह अच्छा निकल गयाता है तो यहां पर सेल्फी में भी काफी अच्छा आपको देखने के लिए जाता है और अगर बैकग्डराउंड में यहां पर पहले जो आप देख रहे हैं तो यहां पर कुछ इतना आपको मैक्सिमम देखने के लिए मिलेगा अगर यही फोटो को हम 50 मेगर पिसल वाले मोट से आपको दिखा है तो इसमें एक ही फायदा है कि आप इसमें थोरा से ज्यादा जूम कर पाएंगे तो देखिए 50 मेगर पिसल के साइज भी बहुत बरा होता है तो बहुत लोग इसको इस्तमाल नहीं करते हैं बाकि रियर कैमरा का हो फोटो या स पास है और वो एक ऐसा फोन लेना चाहते है जो काफी अच्छा लुक्स के साथ में देखने के लिए मिल जाए तो अगर आपको डे टुडे यूज करना है नोर्माली तो एप उपनिंग स्पीट से पता चल सकता है कि कैसा है बाकी यहां पर हमने आपको बता दिया है कि कैमर के अलवेदा